गाइस यार हम सभी लोग दो चीज़ों से बहुत ज़्यादा परेशान रहते हैं, एक तो जंगली जानवर और दूसरे बंदर। जो जंगली जानवर होते हैं वो हमारी फसलों को खा करके नष्ट कर देते हैं और जो बंदर होते हैं वो हमें घर पर बहुत ज़्यादा परेशान करते हैं। कई बार हमारा सामान, कपड़े वगैरह उठा करके ले जाते हैं। तो जंगली जानवरों और बंदरों को भगाने के लिए आज हम इस cannon को बना करके दिखाने वाले हैं। इसकी आवाज़ से जंगली जानवर और बंदर दूर से ही भाग जाएंगे, पास आने का नाम भी नहीं लेंगे। और इसे आप अपने घर पर आसानी से बना लोगे और इसे बनाने में आपके ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं होंगे और इसे बनाने में जो जो सामान लगेगा वो भी आपको मार्केट में इजीली मिल जाएगा। तो इसे हम किस तरीके से बनाने वाले हैं तो चलिए फिर अपनी वीडियो में देख लेते हैं। गाइस इस cannon को बनाने के लिए सबसे पहले हमने एक तीन इंची का pvc pipe लिया है और इसे हमने एक फीट का कट किया है। ये आपको मार्केट में तीस रुपये फीट के हिसाब से मिल जाएगा। और इस पाइप के एक सिरे को हमें पूरी तरीके से पैक करना है, तो इसके लिए हमने एक तीन इंची की एंड कैप को लिया है। ये आपको मार्केट में चालीस रुपये की मिल जाएगी। और इस एंड कैप को हम पाइप में कुछ इस तरीके से फिक्स करके चिपका देंगे। तो इसे चिपकाने के लिए हम लेंगे पीवीसी सॉल्वेंट और इसे पाइप के एक सिरे में चारों तरफ कुछ इस तरीके से लगा देना है। और इसी प्रकार से हमें एंड कैप में भी इस सॉल्वेंट को लगा लेना है। और अब इस एंड कैप को हम पाइप में कुछ इस तरीके से फिक्स कर देंगे, जो कि एकदम अच्छी तरीके से मजबूती से चिपक जाएगी। और अब गाइस हमने एक तीन इंची से दो इंची का रोडूसर लिया है, ये भी आपको मार्केट में चालीस रुपए का मिल जाएगा। और इसे पाइप के दूसरे वाले सिरे में फिक्स करके चिपकाना है। तो पहले हम इसमें पीवीसी सॉल्वेंट को लगा लेंगे और इसी प्रकार से हम पाइप में भी इस सॉल्वेंट को लगा लेंगे। और अब इन दोनों को हम कुछ इस तरीके से फिक्स करके चिपका देंगे। और गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसके एक सिरे में एंड कैप को फिक्स करके चिपका दिया है और इसके दूसरे सिरे में हमने एक रोडूसर को फिक्स करके चिपका दिया है। और अब गाइस हमने एक दो इंची का pvc pipe लिया है और इसे हमने करीब दो फीट का कट किया है। ये आपको बीस रुपए फीट के हिसाब से मिल जाएगा। और इस पाइप को रोडूसर के यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स करके चिपकाना है। तो पहले हम इसके भी चारों तरफ पीवीसी सॉल्वेंट को लगा लेंगे और अब इसे हम रोडूसर में यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स करके चिपका देंगे। गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसे कुछ इस तरीके का बनाकर तैयार कर लिया है। और अब हमने एक गैस वाला लाइटर लिया है, ये आपको मार्केट में दस या बीस रुपए का मिल जाएगा। और इसे एंड कैप के यहाँ पर एकदम बीचों बीच फिक्स करना है। तो इसकी साइज का हमें यहाँ पर एक होल करना है, तो हम इसमें ड्रिल मशीन की मदद से होल कर लेंगे।
गाइस आप देख सकते हो कि हमने इसमें होल कर लिया है और अब इसके अंदर हम इस लाइटर को कुछ इस तरीके से फिक्स कर देंगे और फिर इसके चारों तरफ फेविक्विक लगा करके अच्छे से चिपका देंगे। गाइस अब इसे और मजबूत करने के लिए हमने एमसील को लिया है। ये आपको मार्केट में दस रुपए का पैकेट मिल जाएगा और इसके अंदर दो एमसील निकलती है, एक वाइट और एक ब्लैक। दोनों को थोड़ा थोड़ा लेना है और इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। आप देख सकते हो कि हमने इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है और अब इसे क्या करना है कि इस लाइटर के चारों तरफ कुछ इस तरीके से लगा देना है। इससे क्या होगा कि हमारा लाइटर अपनी जगह मजबूती से फिक्स बना रहेगा। और आप देख सकते हो कि हमने इसके चारों तरफ एमसील को अच्छे तरीके से लगा लिया है और अब इसे 30 से 40 मिनट के लिए ऐसे ही सूखने देना है। जब तक ये सूख रहा है तब तक हमें क्या करना है कि यहाँ पर हमें एक होल कर लेना है और इस होल से हम अपनी कैनन में फ्यूल भरेंगे और जब हम अपनी कैनन को चलाएंगे तो इस होल को हमें कवर करना होगा। तो इसके लिए हमने तीन इंची Pvc pipe से करीब आठ सेंटीमीटर का एक टुकड़ा कट कर लिया है और इस पाइप को हमें यहाँ से कट करना है। तो इसे हम हेक्सा ब्लेड की मदद से कट कर लेंगे। तो गाइस इसे हमने कट कर लिया है और अब हम इसे क्या करेंगे कि इसके पीछे साइड से यहाँ पर कुछ इस तरीके से फिक्स कर देंगे। गाइस जब इसमें हमें फ्यूल भरना होगा तो हम इसे पीछे की तरफ कुछ इस तरीके से खिसका लेंगे और फिर इसमें हम फ्यूल भर लेंगे और फ्यूल भरने के बाद वापस से हम इस होल को कुछ इस तरीके से कवर कर देंगे ताकि इसकी गैस बाहर ना निकले। तो गाइस हमारी जो कैनन है वो बनकर कंप्लीट हो चुकी है। तो चलिए अब हम इसकी टेस्टिंग देख लेते हैं कि ये कैसा वर्क करती है। तो गाइस अभी हम आ चुके हैं अपने स्टूडियो से बाहर। तो चलिए अब हम अपनी कैनन को चला करके देखते हैं कि ये कैसा वर्क करती है। तो इसे चलाने के लिए हमें लेना है कैल्शियम कार्बाइड, जो कि एकदम पत्थर के जैसा होता है और ये आपको गैस वेल्डिंग की दुकान पर आसानी से मिल जाएगा और इसी से फल वगैरह पकाए जाते हैं। और इसका हमें बहुत छोटा सा टुकड़ा लेना है और इसे अपने कैनन के अंदर कुछ इस तरीके से डाल लेना है और इसमें हमें थोड़ा सा पानी भी डाल देना है। इससे क्या होगा कि हमारा पानी और कैल्शियम कार्बाइड आपस में मिक्स होंगे और इसके अंदर एक एसिटिलीन गैस बनेगी। और आपको तो पता ही होगा कि एसिटिलीन गैस में थोड़ी सी ही चिंगारी पड़ने पर बहुत तेज़ी से आग पकड़ लेती है। तो इसके अंदर गैस बनने के लिए हमें 15 से 20 सेकंड के लिए रुक जाना है और फिर हम इसे चलाएंगे। तो इसके अंदर गैस बन चुकी है और इसके पीछे साइड पर हमने जो लाइटर लगाया है इसे हम जैसे ही प्रेस करेंगे तो इसके अंदर एक चिंगारी होगी और उसी से एसिटिलीन गैस आग पकड़ लेगी और हमारी कैनन बहुत ज़ोर से आवाज़ करेगी। तो चलिए अब हम इसे चला करके देखते हैं। गाइस आपने देखा कि हमारी कैनन ने कितना अच्छा वर्क किया और इसका साउंड कितना ज़्यादा तेज था। तो चलिए अब हम एक बार और ट्राई करके देखते हैं कि ये कैसा वर्क करती है।
तो हमने इसे दोबारा से लोड कर लिया है। तो चलिए अब हम एक बार और चला करके देखते हैं। गाइस आपने देखा कि दोबारा में भी हमारे कैनन ने कितना अच्छा वर्क किया और इसका साउंड कितना ज़्यादा तेज़ था। इसकी आवाज़ से जंगली जानवर और बंदर दूर से ही भाग जाएंगे, दोबारा आने का नाम भी नहीं लेंगे। और इसकी सबसे खास बात यह है कि इससे किसी भी जंगली जानवर या बंदर को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। और आप में से काफ़ी भाई सोच रहे होंगे कि इसके अंदर ज़्यादा गैस बन जाएगी तो हमारी कैनन फट जाएगी, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, क्योंकि इसके अंदर अगर ज़्यादा गैस बन जाएगी तो ऑक्सीजन की मात्रा कम हो जाएगी और हमारी कैनन चलेगी ही नहीं, क्योंकि इसे चलने के लिए बराबर मात्रा में ऑक्सीजन और एसिटिलीन होनी चाहिए, तभी हमारी कैनन वर्क करेगी। तो गाइस आपको हमारी ये कैनन कैसी लगी नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बता देना, और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। तो चलिए फिर अपनी अगली वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।